इसी बीच एक बड़ी खबर मिल रही है, जहां रुचि ग्लोबल प्राइवेट लिमिटेड में सीबीआई का छापा पड़ा है। इंदौर समेत छह शहरों में सीबीआई ने छापामार कार्रवाई की है। तो एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए के फ्रॉड मामले में कार्रवाई की गई। उमेश शारदा, साकेत बरोदिया के ठिकानों पर कार्रवाई अभी भी जारी है। इसके साथ ही आशुतोष मिश्रा के ठिकानों पर भी कार्रवाई जारी है। तो सीबीआई ने कई महत्वपूर्ण दस्तावेज जब्त किए हैं। कार्रवाई लगातार जारी है। रुचि ग्लोबल प्राइवेट लिमिटेड में सीबीआई ने छापा मार कार्रवाई की है। इंदौर समेत छह शहरों में ये छापा मारा गया है। एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त Bansal News पर आप देख रहे हैं। एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए के फ्रॉड मामले में सीबीआई ने ये कार्रवाई की है और फिलहाल उमेश शारदा, साकेत बरोदिया के ठिकानों पर कार्रवाई लगातार जारी है। पूछताछ चल रही है, दस्तावेजों को खंगाला जा रहा है। तो कई महत्वपूर्ण दस्तावेज सीबीआई ने जब्त किए हैं, ये जानकारी निकलकर सामने आ रही है। लेकिन इंदौर से इस वक्त की बड़ी खबर और इंदौर में ये बड़ी कार्रवाई चल रही है। इसी खबर पर विस्तार से हम जानकारी लेंगे। संवाददाता अखिलेश हमारे साथ इंदौर से लाइव जुड़ गए, सीधे उनका रुख करते हैं। अखिलेश, विस्तार से जानकारी आपसे लेना चाहेंगे। बड़ी कार्रवाई इस वक्त इंदौर में चल रही है, क्या कुछ जानकारी?
बिल्कुल जया, सीबीआई ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है, जहाँ पर जो रुचि सोया कंपनी के जो ऑफिस है, दफ्तर है, यहाँ पर जो सीबीआई की टीम कल पहुँची थी और उसके बाद यहाँ पर कार्रवाई की गई थी और उसके साथ ही जो बैंक फ्रॉड के संबंधित मामले में सीबीआई यहाँ पर पहुँची थी और इंदौर सहित छः ठिकानों पर जो सीबीआई की टीम है उसने छापामार कार्रवाई की है और उसके साथ ही जो बैंक ऑफ बड़ौदा ने एक शिकायत दर्ज करवाई थी सीबीआई में 2016 और 17 का ये मामला था और उसके बाद लगातार इसमें जांचें की जा रही थी और जांच करने के बाद जो सीबीआई की टीम है कल यहाँ पर पहुंची थी और जहाँ पर जो ऑफिस है यहाँ पर पूछताछ की गई है और उसके साथ ही कई अहम जो दस्तावेज है वो यहाँ से सीबीआई ने बरामद किए हैं। तो कहा जा सकता है कि एक बैंक फ्रॉड का एक बड़ा मामला है जो कि एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का मामला था और उसके बाद लगातार इसमें शिकायतों का दौर जारी था और उसके बाद जो सीबीआई है उस पर इसमें केस गया था और सीबीआई ने इसमें मुकदमा दर्ज किया था और मुकदमा दर्ज करने के बाद कल यहाँ पर सीबीआई पहुंची थी और सीबीआई ने यहाँ से कई अहम ऐसे दस्तावेज बरामद किए हैं और उनकी जांच की जा रही है और हालांकि अभी पूछताछों का दौर भी यहाँ पर जारी है और जो सीबीआई की टीम है वो लगातार यहाँ पर पूछताछ कर रही है। तो देखना होगा कि जो सीबीआई की टीम है वो आगे क्या कार्रवाई करती है और उसके साथ ही जो रुचि सोया पर जो टीम पहुंची है वो अभी यहाँ से जा चुकी है फिलहाल में। जया,
बिल्कुल, ये महत्वपूर्ण जानकारी आपने दी अखिलेश की जो टीम है वो जा चुकी है, लेकिन ये भी बताया जा रहा है कि कई महत्वपूर्ण दस्तावेज टीम के हाथ लगे हैं, इसी के आधार पर अब आगे की कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल शुक्रिया आपका अखिलेश, ये महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए। तो आपको बता दें, रुचि ग्लोबल प्राइवेट लिमिटेड में सीबीआई ने छापामार कार्रवाई की है। इंदौर समेत छह शहरों में ये छापा मारा गया है और इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि कई महत्वपूर्ण दस्तावेज सीबीआई के हाथ लगे हैं। इस वक्त एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप Bansal News पर देख रहे हैं। एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए के फ्रॉड मामला जिसमें ये कार्रवाई की गई है और इंदौर, मुंबई, बेंगलुरु समेत छह शहरों में एक साथ ये छापा मारा गया है। तो एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए के फ्रॉड से संबंधित मामले में सीबीआई ने प्रकरण दर्ज किया था और उसी कड़ी में ये कार्रवाई की गई है।